तो क्या हालचाल मेरे गेम के दीवानों। लास्ट PS5 के वीडियो में आपने भरपूर प्यार दिया था। विशाल भाई का कमेंट था EA Play पे रिव्यू डालो, तो फिर क्या था, मेरे व्यूअर्स कहें और ऐसा मैं ना करूं, ऐसा कभी हो नहीं सकता। तो लेके आ गया हूं आज EA Play का रिव्यू। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, सब्सक्राइब कर दो, कर दो ना, कर दिया, thanks a lot. EA Play Electronic Arts, अभी पता चला इसकी फुल फॉर्म के बारे में, आपका भाई है ना, सब बताएगा। EA Play में सिर्फ दो ही ऑप्शन आते हैं, पहला वन मंथ का सब्सक्रिप्शन जो कि 399 का है और दूसरा 12 मंथ का जो कि 2499 का है। तो प्राइसिंग काफ़ी अफोर्डेबल लग रही है अभी तक, तो आगे पता चलेगा ये प्राइसिंग वर्थ it है या नहीं। तो अभी के लिए मैं वन मंथ वाला पैक ले लेता हूँ। तो चलो दिखाता हूँ PS5 में उसे कैसे परचेज करना है। PS5 on होने के बाद आपको सर्च पे जाना है और सबसे नीचे आपको दिख जाएगा PlayStation plus and other subscription. उसमें playstation-plus के साइड में ही आपको EA Play मिल जाता है। तो देख सकते हो ये है आपका EA Play। तो हमें लेना है वन मंथ का प्लान, एक्सेप्ट करना है, order and pay, thank you हो गया। क्योंकि मेरे पास वॉलेट में पहले से पैसे थे, इसीलिए मुझे मनी ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। तो हम चूज़ करते हैं बैटलफील्ड 2042। बस आपको जाना है और प्राइस पे नहीं, डाउनलोड पे क्लिक करना है। PS5 version select करना है आपका, मेरा PS5 है। और देख सकते हो मेरी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। अगर आपको जानना है वॉलेट में फंड कैसे ऐड करना है तो मेरा PS Plus का वीडियो आप देख सकते हो, मैंने उसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। ये है आपकी प्लेलिस्ट। तो अब आ जाते हैं कुछ ड्रॉबैक्स पे। जी हाँ दोस्तों, इसके भी कुछ ड्रॉबैक्स हैं। सबसे पहला ड्रॉबैक तो यही है, जो गेम लाइब्रेरी है उसमें जो टाइटल्स है वो बहुत ही पुराने हैं और जो नए टाइटल्स हैं उन्हें आपको परचेस करना पड़ेगा। दूसरा, ओकेजनली EA Play अपनी लाइब्रेरी से गेम्स निकालता रहता है। अगर आपका कोई फेवरेट गेम हो गया हो या आपको कोई पसंद आ गया हो गेम, लेकिन क्या फ़ायदा, कुछ टाइम बाद EA Play ने उसको रिमूव ही कर दिया। तो, तो अब आ जाते हैं अपने मेन मुद्दे पे, PS Plus और EA Play में कौन सा बेटर है। तो इसमें सीधा सीधा आपको बता देता हूं दोस्तों, PS Plus ही बेस्ट है। हालांकि वो तीन सौ रुपये महंगा है, पर PS Plus की जो ऑफरिंग है वो काफ़ी ज़्यादा है EA Play से, क्योंकि उसकी गेम लाइब्रेरी ही 500 प्लस गेम्स की है और गेम टाइटल्स भी ट्रिपल ए और बहुत ज़्यादा बड़े हैं और गेम्स भी बहुत लेटेस्ट आती रहती हैं और तीन या चार मंथली गेम्स तो आपको मिलती हैं। इससे ज़्यादा PS Plus की इन्फॉर्मेशन के लिए मेरा PS Plus वाला वीडियो देख लें। EA Play किन लोगों को लेना चाहिए, EA games के बहुत बड़े फैन हो या दीवाने हो तो आपके लिए EA Play है। दूसरा, अगर आपको कोई ऐसा टाइटल है जो EA Play में इंक्लूडेड है लेकिन अगर आप उसको सेपरेट परचेस करते हो तो तीन से चार हज़ार का आता है, तो आप EA Play ले सकते हो और एक महीने में तो आराम से पूरा गेम फिनिश कर सकते हो। तो इन्हीं दो लोगों को EA Play लेना चाहिए। उस, उसके अलावा EA Play आप मत लेना, पी एस प्लस ही बेस्ट है। तो विशाल भाई अगर आपको कोई कन्फ्यूजन थी तो वो दूर हो गई होगी। अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो अभी कमेंट करें और मैं पूरी कोशिश करूंगा उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की। तो आज का हमारा विनर है P S plus. Thanks for watching और हाँ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपको एक और मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।